अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? आज हमने बनाई है Finger fish. ये बहुत मज़ेदार सी क्रिस्पी एंड स्पाइसी सी बनती है। चलते हैं इसकी रेसिपी की तरफ। इसके लिए आपको सबसे पहले चाहिए वन के जी finger fish boneless ये इस, और फिर इसके लिए जो स्पाइसेस चाहिए वो ये रहे। सबसे पहले आपको चाहिए वन टेबल स्पून सॉल्ट, ये आ गया one tablespoon salt, one teaspoon black pepper powder, one tablespoon Kotwa dhaniya, one teaspoon Zeera powder, one tablespoon chilli powder, हा हाफ टी स्पून Haldi powder और half teaspoon white pepper. ये हमारे पास सारे स्पाइसेस हो गए। इसके साथ हमको चाहिए वन टेबल स्पून Chilli paste. ये आ गया, ये रहा आपका Chilli paste. One tablespoon आपको चिली पेस्ट चाहिए। थ्री टेबल स्पून आपको चाहिए ginger garlic paste. One tablespoon आपको चाहिए Kasuri methi, इससे बहुत अच्छा सा टेक्सचर आएगा आपकी फ़िश का। और फोर टेबल स्पून आपको चाहिए बेसन, बेसन से थोड़ा क्रिस्पीनेस आएगी। और आपको चाहिए three tablespoon lemon juice. ये आ गया आपके पास three tablespoon lemon juice. अब आप सबसे पहले एक बाउल में सारे स्पाइसेस डाल दीजिए। ये सारे स्पाइसेस डाल दिए हमने एक बाउल में, इनको मिक्सअप कर लीजिए। ये देखिए हमने मिक्स कर लिया। अब हम इसमें डालेंगे three tablespoon lemon juice. ये देखिए अब हम इसमें ऐड करेंगे वन टू एंड थ्री, ये टेबल स्पून है, ठीक है। हमने three tablespoon lemon juice डाला, Ginger garlic paste डाला, चिली पेस्ट डाला एंड Kasuri methi डालेंगे। इन सबको अब हम मिक्सअप कर लेंगे अच्छे से। ये देखें मिक्स हो गया है। अब हम इसमें अपना बेसन डालेंगे और इसका एक अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। ये देखें अच्छे से मिक्स हो गया। अब हम इसमें बेसन ऐड करेंगे फोर टेबल स्पून। इसको हमने डाला और इसके अंदर थोड़ा सा हम पानी ऐड करेंगे और इसका एक पेस्ट सा बनाएंगे ताकि हमारी फ़िश पे अच्छे से कोट हो जाए और फ़िश अच्छे से मैरिनेट हो जाए। ये देखें अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, मैं आपको करके दिखाऊंगी, और थोड़ा थोड़ा करके ऐड करें। ये देखिए बस ये इनफ है इतना पानी। और अच्छा गाढ़ा सा पेस्ट बनाएंगे ताकि अच्छे से कोट हो सके। ये आपका पेस्ट ऑलमोस्ट डन है, ठीक है। ये बहुत अच्छी स्पाइसी सी बनती है। अगर आप किसी बहुत स्पाइसी नहीं खाते तो थोड़ा रेड Chilli powder आप कम भी कर सकते हैं। ये देखिए अब इसको आप मैरिनेट करके कोट करके एक बाउल में रखते जाएं। मैंने Finger fish की एक और रेसिपी मेरे पेज पे है, वो हमने ग्रिल करी थी, यहाँ पर ये वाली हम फ्राई करेंगे। आप लोग वो भी ज़रूर ट्राई करिएगा।
ये देखें आप कोट करके ऐसे इसको रखते जाएं। इसको आप थ्री आवर्स फोर आवर्स के लिए मैरिनेट करके फ्रिज में रख सकते हैं और आप एक दिन के लिए भी मैरिनेट कर सकते हैं, उसमें और अच्छा इसको फ्लेवर मिलेगा और बहुत अच्छी क्रिस्पी सी बनेगी। ये देखिए, ये हम इसको मैरिनेट करके बॉल में रखते जाएंगे। ये आप इसी तरह अपनी सारी फिशेस को कोट करके रखते जाएं। ये देखें अब हमारी सारी फ़िश कोट हो गई है। इसको हम कवर करेंगे और दो तीन घंटे के लिए हम इसको फ्रिज में डाल देंगे और अच्छे से ये मैरिनेट हो जाएगी। ये देखें अब मैंने फ्राई कर ली है अब ये फ़िश। ये देखें ये कितनी अच्छी सी स्पाइसी सी फ़िश बनी है और बहुत अच्छी जूसी बनी थी और ज़्यादा देर फ्राई नहीं करना है। ये देखिए हमारा प्लेटर रेडी है। ये घर में मैंने पराठे भी बनाए थे। ओके, आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।